जा रहा हूँ five sine theta minus three cos theta divide by four sine theta plus three cos theta और ये यहाँ पे गिवन है। तो सबसे पहले यहाँ पे जो गिवन है उसको लिखते हैं। तो यहाँ पे लिख सकते हैं five cot theta equal to three और इसको लिख सकते हैं cot theta equal to three by five ये मैंने लिख दिया। उसके बाद जो गिवन है उसको हम लिखते हैं। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है five sine theta minus three cos theta divide by four sine theta plus three cos theta. तो मुझे यहाँ पे cot थीटा का फार्मूला पता है, कॉस बाई साइन ये होता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम ये टर्म से साइन में अगर डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे साइन साइन तो कैंसिल हो जाएगा, लेकिन इसमें कॉस बाई साइन आ जाएगा और कॉस बाई साइन मुझे चाहिए, ठीक है। इसमें भी साइन से डिवाइड करेंगे तो साइन कैंसिल हो जाएगा, ये कॉस बाई साइन। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं dividing numerator and denominator with, यहाँ पे डिवाइड करना है sin थीटा से, ठीक है। तो sin थीटा से मुझे डिवाइड करना है, तो यहाँ पे लिख सकते हैं five sine theta minus three cos theta, यहाँ पे डिवाइड करेंगे sin थीटा से। उसके बाद यहाँ पे four sine theta plus three cos theta, यहाँ पे डिवाइड करेंगे sin थीटा से। उसके बाद अगला जो चीज़ है यहाँ पे दोनों को ब्रेक करते हैं, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं five sine theta divide by sine theta, यहाँ पे लिख सकते हैं three cos theta divide by sine theta. उसके बाद अगला है four sine theta divide by sine theta, उसके बाद यहाँ पे three cos theta divide by sine theta, ये कर दिया मैंने। उसके बाद यहाँ पे साइन कैंसिल हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे लिख सकते हैं five three cos by sine, जो कि फार्मूला मुझे पता है, थ्री cot थीटा हो जाएगा। उसके बाद ये फोर उतार दिया मैंने, कॉस बाई साइन मुझे पता है थ्री cot थीटा। अब सिंपल है, यहाँ पे cot थीटा का वैल्यू मुझे पता है थ्री बाई फाइव, तो यहाँ पे लिख सकते हैं cot theta equal to three by five.
तो यहाँ पे लिख देंगे five three cot theta equal to है थ्री बाई फाइव और यहाँ पे फोर प्लस थ्री और यहाँ पे थ्री बाई फाइव, ठीक है। इतना हो गया cot theta equal to three by five. अब क्या करना है, इसको कैलकुलेट कर देते हैं। तो ये हो जाएगा फाइव, ये हो जाएगा नाइन बाई फाइव और ये हो जाएगा फोर, ये हो जाएगा नाइन बाई फाइव। उसके बाद यहाँ पे इसको एलसीएम लेंगे तो यहाँ पे ये फाइव आ जाएगा और ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव माइनस नाइन। थोड़ा अच्छे से लिख देते हैं। तो यहाँ पे एलसीएम लेंगे तो ये यहाँ पे फाइव आ गया, उसके बाद यहाँ पे ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव और ये हो गया नाइन। फिर इसका भी एलसीएम लिए तो ये यहाँ पे फाइव आ गया, ये हो गया ट्वेंटी और ये हो गया नाइन। फिर ये ये टर्म कैंसिल हो गया तो ये हो जाएगा सिक्सटीन, इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे ये हो जाएगा ट्वेंटी नाइन। तो यही आंसर मुझे मिला।